स्वागत है आपका Jyotish Vastu Aur Upaya के चैनल पे। बात करेंगे आज के राशिफल की। आज 7 अक्टूबर 2023 है, तो सिंह राशि वालों के लिए आज का दिन कैसा व्यतीत होएगा। मान सम्मान प्राप्त करने वाली राशि, शासन सत्ता की राशि सिंह राशि वालों का आज का दिन बहुत ही शानदार रहने वाला है। जैसा कि सिंह राशि का स्वभाव ही है, ये रूलिंग करने के लिए ही पैदा हुए हैं और आज इनका दिन इस टाइप का रहेगा कि दिन में इनको बहुत ही आत्मसम्मान भी बना हुआ रहेगा, कॉन्फिडेंस भी बना हुआ रहेगा, क्योंकि ये चंद्रमा चल रहे हैं ग्यारहवें भाव में, जो कि आपके आय का भाव है। इसकी सीधी दृष्टि आपके प्रेम प्यार के घर पे भी पड़ रही है, तो आपका आज लव एंड रिलेशनशिप भी अच्छा चलेगा। सिंह राशि वाले काफ़ी एनर्जेटिक आज रहने वाले हैं और जितने भी बीते दिनों से काम आपके पेंडिंग पड़े हुए थे वो सभी कार्य आज आपके पूरे होने वाला है। दिन में आपको इस टाइप का महसूस होएगा कि आपके सभी कार्य पूर्ण करने की आप में बड़ी क्षमता है और कॉन्फिडेंस आपको इतना ज़बरदस्त रहेगा। परंतु परंतु सिंह राशि वालों, ये जो आपके पास गर्व है ये अच्छी बात है, परंतु इसको आप अभिमान में न बदलने दें तो आपके लिए बढ़िया रहेगा। पूरा दिन आपका बढ़िया है। गुरु के नक्षत्र में चलते हुए चंद्रमा आपको शानदार रिजल्ट देने वाले हैं। पुराने काम भी बनेंगे और नया काम आज आप शुरू करना चाहते हैं तो आज दिन बहुत ही बढ़िया, आप नया कार्य भी आप शुरू कर सकते हैं। नया कार्य शुरू करते समय आप राहु काल का ध्यान रखें। आज का राहु काल नौ बज के बारह मिनट पे स्टार्ट होएगा और दस चालीस तक चलेगा, तो इस समय को आप टाल के चलें। कोई बड़ी बिजनेस डील भी आज आपकी हो सकती है। व्यापार आपका उन्नति करेगा और व्यापार में कोई भी मीटिंग करना, कोई बड़ी डील करना है तो 11:45 से लेके 12:32 का समय बेस्ट है। इस समय आप बड़ी डील साइन कर सकते हैं। काम में भी आपका मन लगेगा और लोगों का आपको सहयोग प्राप्त होएगा। कुल मिला के सभी ओर से आपको पॉजिटिविटी प्राप्त होएगी। दिन शानदार तरीके से बीतेगा। मित्रों और रिश्तेदारों से आप अगर आपके घर आते हैं या आप उनके घर जाते हैं तो किसी भी तरह का आर्ग्यूमेंट करने से आज आपको बचना चाहिए, क्योंकि आर्ग्यूमेंट करने से नेगेटिव वातावरण आपके द्वारा क्रिएट कर दिया जाएगा। इसीलिए वाणी पे संयम करते हुए, वाणी में मिठास रखते हुए अपने मित्रों और रिश्तेदारों से संबंध आप अच्छी तरह से बना के चलें। गुरु के नक्षत्र में चलते हुए ग्यारहवें भाव के चंद्रमा आकस्मिक धन लाभ की या अचानक धन लाभ की स्थितियां निर्मित करेंगे। उधार दिया हुआ धन आपको वापस प्राप्त हो सकता है। आज आप प्रयास कीजिए। किसी ने उधार दिया लौटा नहीं रहा है तो आज वो लौटा सकता है। इस दिशा में आप प्रयास करें। किसी भी प्रकार से गलत मार्ग पे जाने से बचें और सदाचार के नियमों का पालन करें। लोगों की सलाह, जो आपके आसपास के लोग हैं, आपके प्रियजन हैं, आपके करीबी हैं, उन लोगों की सलाह अगर आप अपने कार्य में लेंगे तो आपको काफ़ी फ़ायदा होने वाला है। साथ ही साथ आप जो धन प्राप्ति के लिए प्रयास करेंगे उसमें अगर आपकी संतान बड़ी है तो उसका भी आपको सहयोग प्राप्त होएगा। काम कारोबार की दृष्टि से आज दिन अच्छा है। नौकरी पेशा है, वर्क प्लेस पे जाते हैं तो वर्क प्लेस पे सभी लोग आपसे आज प्रभावित होंगे। आपका आत्मविश्वास अच्छा रहेगा। मान सम्मान आपको सभी जगह प्राप्त हो रहा है। संतान भाव पे सीधी दृष्टि है तो संतान से किसी भी तरह का मनमुटाव था तो वो आपका आज सुधरता हुआ दिख रहा है।
साथ ही साथ ये भाव शिक्षा के ऊपर भी इसकी दृष्टि पड़ रही है, तो शिक्षा में भी अगर आप हैं तो आपके लिए बहुत ही ज़बरदस्त दिन रहने वाला है। अगर आप स्टूडेंट हैं और कंपटीशन का एग्ज़ाम है आज आपका, तो आपका परफॉर्मेंस बहुत अच्छा रहने वाला है, आपको सफलता मिल सकती है। साथ ही साथ अगर आपका इंटरव्यू है तो आप अपने ऑफिसर्स को इंटरव्यू के जो चयन करता है उनको प्रभावित करने में कामयाब रहेंगे और आपका सिलेक्शन आज हो सकता है। प्राइवेट जॉब वालों के लिए नया जॉब का ऑफर प्राप्त हो सकता है। कोई जीवन में खुशखबरी आपको आज मिल सकती है, आय से संबंधित, कार्य क्षेत्र से संबंधित या व्यापार से संबंधित। कानूनी मामले में फंसे हुए थे, कानूनी मामले में आपका पक्ष मजबूत नहीं था, तो आज आपका पक्ष मजबूत होता हुआ दिख रहा है। दिन आपके लिए पक्ष का बना हुआ है। पूर्व की परेशानी से भी मुक्ति मिलेगी। किसी भी तरह से कोई ये दिन में कुछ भी नकारात्मकता नहीं है, बस ये नकारात्मकता ये जो क्रिएट होगी वो आपके वाणी से ही क्रिएट होगी, तो वहाँ आप थोड़ा सा ध्यान रखें। हालांकि आज आपका व्यक्तित्व इतना बढ़िया रहेगा कि शत्रु आपके जागृत हो सकते हैं। आपके शत्रु जागृत होके आपको पता नहीं रहेगा ये शत्रु है और आपको वो भ्रमित करने का प्रयास करेगा मित्र या रिश्तेदार बन के। आपके मित्र और रिश्तेदारों में से ही वो शत्रु होएगा जो आपको भ्रमित करेगा। तो महत्वपूर्ण निर्णय अगर आप लेने जा रहे हैं तो अपने परिजनों की सलाह अवश्य लें या फिर किसी एक्सपर्ट की सलाह लें। ऑनलाइन शॉपिंग कर शॉपिंग करने जा रहे हैं अब मोबाइल से या कैसे भी, तो आपको थोड़ा सा सावधान रहना चाहिए। आप सही चीज़ का चयन करें या फिर अपने आय की स्थिति का जायजा लें। पारिवारिक समस्या किसी भी प्रकार की चल रही थी, किसी भी प्रकार का मनमुटाव चल रहा था, वो आज दूर होती हुई दिख रही है। 90% दिन आपके लिए बढ़िया है। बस थोड़ा सा आपको वाहन चलाने के समय सावधानी बरतनी है। आपका चोट लगने का थोड़ा सा भय बना हुआ है, इस और थोड़ी सी सावधानी रख लें। साथ ही साथ बाहर का खाना खाने से भी बचें। वैवाहिक जीवन की बात करें तो वैवाहिक जीवन खुशहाल है। जीवन साथी काफ़ी सपोर्टिव है। जीवन साथी का सम्मान करें और जीवन में खुशियाँ को और वातावरण को पॉजिटिव बनाए रखें, जिससे कि आपके परिवार में पॉजिटिव एनर्जी आए। लव एंड रिलेशनशिप वालों की बात करें तो लव एंड रिलेशनशिप में आपका जो पार्टनर है और आप है, दोनों का तालमेल बढ़िया चलेगा। रिश्ता आपका मजबूती की ओर जाएगा। अपने पार्टनर को को दिया गया किसी भी प्रकार का वादा अगर आप करते हैं तो उससे आप बचें, क्योंकि जब भी हम ज़्यादा खुश होते हैं या ज़्यादा उदास होते हैं उस समय किसी भी प्रकार का वादा करना हमारे लिए सही नहीं रहता है। तो आज आप ज़्यादा प्रसन्न रहेंगे तो किसी भी प्रकार का वादा ना करें। अपने मन की बात आप किसी से शेयर करना चाहते हैं तो अगर कोई मिले तो भी आप शेयर ना करें। ये आपके लिए आज की सलाह है। अब क्या उपाय करें सिंह राशि वाले कि आपके लिए दिन और भी ज़्यादा बेहतर पॉजिटिव बन जाए। उससे पूर्व आपसे विनम्र अनुरोध है कि अगर आप चैनल पे पहली बार आए हैं और आपको अच्छा लग रहा है तो प्लीज़ सपोर्ट कीजिए। ज़्यादा अच्छा लगे तो आप इसे सब्सक्राइब कर लीजिए। अब बात करते हैं उपाय की।
आज का दिन, शनिवार का दिन, किसी भी तरह की आप यात्रा करते हैं तो पूर्व दिशा में दिशाशूल लगा हुआ है, इस चीज़ का आप ध्यान रखें। पूर्व की यात्रा करने से पूर्व कुछ कदम वेस्ट में चलें, क्योंकि आज की शुभ दिशा वेस्ट ही है, तो वेस्ट में चलें। वेस्ट में चल के आप पूर्व दिशा की यात्रा आज कर सकते हैं। आज नवमी का भी श्राद्ध है, तो नवमी के श्राद्ध के दिन अवश्य ही गाय को कुछ दें या पक्षियों को दें। आज का उपाय में भी यही है कि आज पक्षियों को दाना डालें या चींटियों को आप दाना डालें। साथ ही साथ हनुमान चालीसा का पाठ करें और घी का दीपक लगा के सुंदरकांड का अगर आप आज पाठ कर लेते हैं तो दिन बहुत ही अच्छा होगा और इसका परिणाम आपको आने वाले दिनों में भी प्राप्त होएगा। तो अवश्य करें, हनुमान आराधना से जुड़ें और अपने कार्यों की सिद्धि करें। तो ये था सिंह राशि वालों का दैनिक राशिफल। बने रहिए चैनल पे। आपके जीवन में आयु, आरोग्य, ऐश्वर्य की वृद्धि होती रहे, इसी शुभकामना के साथ।